हेलो एवरीवन, जैसा कि इससे पहले हम लोग क्लास टेंथ साइंस महासंग्राम में चैप्टर वन चैप्टर टू का कुछ पोर्शन कर चुके थे, जो important question exam point of view से आने वाला है वो हम लोग कर चुके थे। ठीक है, आज हम लोग करने जा रहे हैं चैप्टर नंबर फोर विद्युत धारा के बारे में। आज की क्लास भी आप लोगों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहेगा, क्योंकि आज की क्लास में भी हम लोग उसी क्वेश्चन का डिस्कशन करेंगे जो एग्ज़ाम में आने की ज़्यादा चांसेस होता है, ज़्यादा प्रोबेबिलिटी होगा कि एग्ज़ाम में आ सकता है। जो महत्वपूर्ण क्वेश्चन होगा उसी का हम लोग डिस्कशन करेंगे। तो बढ़ते हैं आज की क्लास में। आज की क्लास में सबसे पहला हम लोग पढ़ेंगे, वैसे चैप्टर नंबर फोर्थ पढ़ना है। चैप्टर नंबर फोर है विद्युत धारा, फिजिक्स का फोर्थ चैप्टर है विद्युत धारा। वीवीआई क्वेश्चन करना उसमें। ये होगा हमारा Day सेवन का आज का क्लास। आज के क्लास में सबसे पहले हम देखेंगे आवेश के बारे में। आवेश, इसको कहते हैं चार्ज। आवेश किसी वस्तु का एक ऐसा गुण होता है जिसमें आकर्षण या विकर्षण का अनुभव होता है। आवेश किसी भी ऑब्जेक्ट का, किसी भी वस्तु का, किसी भी पदार्थ का एक गुण होता है जिसमें आकर्षण या विकर्षण का अनुभव किया जाता है। तो चार्ज दो वस्तु को रगड़ने से उत्पन्न किया जाता है। अब इसके अंदर में एक चार्ज होगा, किसी दूसरे वस्तु जिसमें हम रगड़ेंगे उसको, उसमें भी चार्ज होगा। सपोज हमने ले लिया कांच और रेशम कपड़ा, ठीक है, इन दोनों वस्तु को जब आपस में रगड़ते हैं तो एक का चार्ज, एक का जो आवेश होगा वो दूसरे में चला जाएगा। तो इसमें से आवेश का निकलना, ये वस्तु हो जाएगा धन आवेश, और दूसरे में चार्ज आवेश का जाना पहुंचना वो होगा ऋण आवेश। तो एक धन आवेशित वस्तु होगा, दूसरा ऋण आवेशित वस्तु होगा, मतलब positive charge and negative charge. ठीक है, तो चार्ज जो होगा, आवेश होगा, वो दो प्रकार का होगा, एक धन आवेश, दूसरा ऋण आवेश। दो आवेश के बीच में आकर्षण या विकर्षण बल होता है। एक आवेश सपोज मान लो कि धन आवेश है, दूसरा ऋण आवेश है, तो इन दोनों में क्या होगा, आकर्षण होगा। या दो समान आवेश, एक प्लस क्यू एक माइनस क्यू, दोनों एक प्लस क्यू दूसरा भी प्लस क्यू, दोनों में क्या होगा, विकर्षण होगा। एक माइनस क्यू और दूसरा भी क्या है, माइनस क्यू, इन दोनों में भी क्या होगा, विकर्षण। एक धन आवेश एक ऋण आवेश, आकर्षण, और दोनों धन आवेश या दोनों ऋण आवेश, उसमें भी क्या होगा, विकर्षण। ठीक है, तो असमान आवेश आकर्षित होता है, समान आवेश क्या होगा? विकर्षित होगा। ये आवेश का एक गुण होता है। अब दो आवेश के बीच में प्लस क्यू माइनस क्यू, इसके बीच में बल लगेगा, आकर्षण बल। ये बल का जो परिणाम होता है, बल का जो मैग्नीट्यूड होता है, वो कूलम्स लॉ ने दिया। कूलम्स लॉ के अनुसार बल का जो परिणाम होगा वह one by four pi epsilon naught into दो चार्ज है, एक को क्यू वन मान लेते हैं, एक को क्यू टू मान लेते हैं। अब बट्टे में आर स्क्वायर, इसको आर क्या है? इन दोनों चार्ज के बीच की दूरी है, डिस्टेंस है, राइट। ये होता है इन दोनों आवेश के बीच में बलों का परिणाम, one by four pi epsilon naught. और एप्सिलॉन नॉट जो होगा कि वो आवेश किस माध्यम में है, किस स्पेस में रखा हुआ है, है ना, उसी की बात हो रही है। एप्सिलॉन नॉट कहते हैं इसको। खैर Class 12th में आप लोग फिजिक्स में पूरा डिटेल्स में पढ़ने वाले हैं। तो देखते हैं कि आवेश दो प्रकार के हैं तो दोनों में किस प्रकार का गुण पाया जाएगा। आवेश के गुण, यदि प्लस क्यू प्लस क्यू है तो दोनों में क्या होगा? विकर्षण। माइनस क्यू माइनस क्यू दोनों में भी क्या होगा? विकर्षण। एक प्लस क्यू एक दूसरा माइनस क्यू, दोनों, दोनों में क्या होगा? आकर्षण होगा। कहने का मतलब है कि दो समान आवेश, कहने का मतलब है कि जब दो समान आवेश होगा तो उन दोनों आवेश में क्या होगा? विकर्षण होगा। दो समान आवेश के बीच विकर्षण होता है। अब यहाँ देख सकते हैं कि दोनों समान आवेश नहीं है, अब असमान आवेश, मतलब आवेश समान असमान का सेंस ये हुआ कि इसका साइन प्लस एक का माइनस। समान ये होगा कि दोनों या तो धनावेश होगा या दोनों ऋण आवेश होगा, वो समान होता है। एक असमान इट मीन्स कि एक धनावेशित होगा दूसरा ऋण आवेशित होगा, ठीक है। तो दो असमान आवेश कैसा है, इन दोनों के बीच में आकर्षण बल होगा। सेकेंड पॉइंट, दो असमान आवेश के बीच आकर्षण होता है।
वस्तु में आवेश को निर्माण नहीं किया जा सकता है और ना ही विनाश किया जा सकता है। किसी वस्तु के अंदर में जितना भी आवेश होगा वो हमेशा कंजर्व्ड होगा, इट मीन्स कि वो संरक्षित होगा। किसी वस्तु के अंदर में आवेश समान होता है, ना तो उसमें से हम उत्पन्न कर सकते हैं ना उसके अंदर हम उसे डिस्ट्रॉयड कर सकते हैं, बल्कि एक वस्तु से दूसरे वस्तु में आवेश का स्थानांतरण होता है, ट्रांसफ़र होता है, ठीक है। अब दो वस्तु को रगड़ा, अभी मैंने बताया एग्जाम्पल में कि कांच को अगर हम रेशम के कपड़े को रगड़ते हैं तो एक का आवेश दूसरे में चला गया, दूसरे एक का काम है आवेश को ट्रांसफ़र करना और दूसरा काम है ग्रहण करना। एक ने मतलब <clears throat> त्याग किया, दूसरा ग्रहण किया, तो इससे अर्थ ये हुआ कि आवेश का स्थानांतरण होगा, आवेश कभी भी उत्पन्न नहीं होगा ना ही विनाश होगा। आवेश को ना तो निर्माण किया जा सकता है और ना ही विनाश, परंतु आवेश संरक्षित रहता है। आवेश किसी भी सिस्टम के अंदर में, किसी भी बॉडी के अंदर में आवेश कंजर्व्ड होगा, संरक्षित होगा, ठीक है। तो अच्छा एक बताओ कि एक इलेक्ट्रॉन पर कितने आवेश होते हैं? उस आवेश का ऐसा मतलब टोटल जो परिणाम होगा one point six zero two into ten का पावर माइनस नाइनटीन कूलम, है ना। ये याद रखना है कि एक इलेक्ट्रॉन पर जो आवेश का परिणाम होता है वो इतना होता है, ठीक है। तो सेकेंड इंपॉर्टेंट टॉपिक है विद्युत धारा के बारे में। विद्युत धारा क्या है, इसका एसआई मात्रक लिखें, राइट। एसआई मात्रक लिखना है, मतलब इसका यूनिट लिखना है और इलेक्ट्रिक करंट जो है उसके बारे में बताना है। जनरली एग्जाम्स में ये भी आते हैं कि वन एम्पियर विद्युत धारा क्या होगा, राइट। तो ये भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन रहेगा हमारे लिए, ये भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन रहेगा बोर्ड एग्जाम के लिए, राइट। तो सबसे पहले हम लोग डिफाइन करें कि विद्युत धारा क्या होता है। अभी हम लोग चर्चा किए थे कि किसी वस्तु के अंदर में आवेश संरक्षित होता है और उस वस्तु में अगर हम उन एनर्जी देने का काम करें, इन द सेंस कि उसमें हम पोटेंशियल देने का काम करें, विभवांतर देने का काम करें, तो उसमें जो आवेश होगा वो गति में आ जाएगा। हो सकता है कि उस वस्तु को छोड़कर किसी दूसरे वस्तु में भी आ सकता है, ये ऐसी पॉसिबिलिटी हो सकती है, ठीक है।
तो जैसे ही वस्तु गति में आ गया किसी भी सुचालक पदार्थ के अंदर में, सुचालक के अंदर में, कंडक्टर के अंदर में जब कोई आवेश गति में आता है तो उसको हम मेज़र करते हैं समय के साथ, उसको कंपैरिजन करते हैं आवेश को किसके साथ, समय के साथ। देखते हैं कि एक सेकंड के अंदर में कितना आवेश निकल गया, एक मिनट के अंदर में, यूनिट टाइम, यूनिट टाइम इसका इकाई समय, इकाई समय के अंदर में कितना आवेश निकल गया है एक मिनट के अंदर में, वह या तो इकाई अंक एक सेकंड भी हो सकता है या इकाई अंक एक मिनट भी हो सकता है, ये वन आवर यूनिट टाइम आप कुछ भी मान सकते हो। चेक कर लेना कि एक सेकंड के अंदर में आवेश कितना प्रवाह हुआ। अब किसी सुचालक पदार्थ के अंदर में plus Q plus Q plus Q या कोई, यह देखो प्रवाह हो रहा है किसी एक बिंदु से दूसरे बिंदु की ओर, एक निश्चित दिशा में, वो निश्चित डायरेक्शन में वो प्रवाह हो रहा है। तो इकाई समय के अंदर में जितना आवेश का कुल परिणाम प्रवाह होगा, ठीक है, इकाई समय में जितना आवेश प्रवाह होगा उसी को कहते हैं विद्युत धारा। धारा नहीं है। अब जैसे पानी की बात करते हैं तो पानी, पानी किसी नदी में बह रही है, इट मीन्स कि वो पानी की धारा। आवेश प्रवाह होगा तो उसको विद्युत धारा कहते हैं। आवेश प्रवाह जो होता है, आवेश के प्रवाह समय दर को ही कहते हैं विद्युत धारा। इकाई, ये आंसर कर लेते हैं, इकाई समय में प्रवाहित विद्युत धारा, प्रवाहित विद्युत आवेश को विद्युत धारा कहते हैं, ठीक है, इकाई समय में, ठीक है। देखते हैं विद्युत आवेश क्या होगा। विद्युत आवेश इलेक्ट्रिक, सॉरी विद्युत आवेश नहीं होगा, विद्युत धारा होगा। विद्युत धारा इलेक्ट्रिक करंट यूनिट टाइम के अंदर में, मतलब इकाई समय के अंदर में जितना विद्युत आवेश निकल जाएगा, विद्युत आवेश का परिणाम निकल जाएगा इकाई समय के अंदर में, वो हम कहते हैं विद्युत धारा, करंट इलेक्ट्रिसिटी, राइट। इसको हम जो डिनोट करेंगे हम लोग वो आई से। विद्युत धारा को आई से सूचित करते हैं।
आई से। तो आई बराबर क्या होगा? विद्युत आवेश Q बट्टे में T। I बराबर Q बट्टे T, विद्युत विद्युत धारा हो गया, विद्युत आवेश, विद्युत ये इकाई समय हो गया, इकाई समय में जितना। अब हम बात कर लेते हैं इसके एसआई मात्रक की। एसआई मात्रक क्या होगा विद्युत धारा का? एक तो मात्रक होगा समय, second, charge, coulomb, coulomb per second. विद्युत धारा का एसआई मात्रक होगा कूलम पर सेकंड, या दूसरा होगा एम्पियर ए, है ना। एक एसआई मात्रक होगा आपका कूलम पर सेकंड, दूसरा क्या होगा एम्पियर। दोनों एसआई मात्रक किसका है? विद्युत धारा का है। अच्छा, इसमें देखेंगे कि एक सेकंड के अंदर में अगर एक कूलम आवेश प्रवाह हुआ, ठीक है, एक सेकंड के अंदर में से केवल एक ही कूलम आवेश प्रवाह हुआ तो कितना एम्पियर धारा होगा? एक एम्पियर धारा होगा। एक एम्पियर, एक सेकंड के अंदर में एक कूलम आवेश प्रवाह हो गया तो एक एम्पियर धारा। एक सेकंड के अंदर में दो कूलम आवेश प्रवाह हुआ तो दो एम्पियर धारा। एक सेकंड के अंदर में पाँच कूलम आवेश प्रवाह हुआ तो पाँच एम्पियर धारा। इसको देखते हैं कि एक सेकंड के अंदर में एक कूलम आवेश प्रवाह होगा तो एक एम्पियर धारा किसे कहेंगे? एक एम्पियर विद्युत आवेश किसे कहते हैं? ठीक है, देख सकते हैं कि एक सेकंड के अंदर में अगर एक कूलम आवेश प्रवाह होगा तो एक एम्पियर विद्युत विद्युत धारा होगा, सॉरी, एक सेकंड के अंदर में एक कूलम आवेश प्रवाह होगा तो एक एम्पियर विद्युत धारा होगा। ठीक है, एक एम्पियर विद्युत धारा किसे कहते हैं, इसका आंसर करते हैं। एक सेकंड में प्रवाहित एक कूलम विद्युत आवेश को एक एम्पियर विद्युत धारा कहते हैं। ठीक है, ये हो गया एक एम्पियर बराबर एक कूलम बट्टे एक सेकेंड। अच्छा, ये होता है कि एक एम्पियर तो है ये विद्युत धारा, अगर एक मिली एम्पियर होगा तो इसको हम इसको एम्पियर में लाएंगे एक टेन का power minus three. Milli ampere छोटा मात्रक हो गया, एम्पियर से भी छोटा, और उससे भी छोटा होगा तो एक माइक्रो एम्पियर टेन का पावर माइनस सिक्स एम्पियर, उससे भी छोटा मात्रक होगा नैनो एम्पियर टेन का power minus nine ampere, nano से नाइन याद रखना, एक पीको एम्पियर टेन का पावर माइनस ट्वेल्व एम्पियर। ठीक है, तो सबसे छोटा में किस में आ गया, पीको एम्पियर टेन का power minus twelve, nano ampere ten का power minus nine ampere, micro ten का पावर माइनस सिक्स और मिली टेन का पावर माइनस थ्री। ठीक है, तो इस तरह से डिफाइन कर सकते हैं कि एक सेकंड में प्रवाहित एक कूलम विद्युत आवेश को हम एक एम्पियर विद्युत धारा कहते हैं। एक एम्पियर बराबर एक कूलम। बट बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में, विद्युत का सुचालक कुचालक की बात करते हैं। तो सुचालक वो पदार्थ होगा जिससे होकर विद्युत आवेश आसानी से प्रवाह हो जाए। तो आज क्लास में बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है विद्युत विभव क्या है, इसका भी एसआई मात्रक बताना है। इसका एसआई मात्रक लिखे, यह भी एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन रहेगा। विद्युत विभव, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल की बात हो रही है। किसी भी सिस्टम के अंदर में एक धन आवेश को एक बिंदु से, एक चालक के अंदर में भी कह सकते हैं, यूं हम चालक के अंदर में भी कह सकते हैं कि चालक के अंदर में एक धन आवेश को किसी एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक, वैसे अनंत होता है कि अनंत से किसी निश्चित बिंदु तक या किसी एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक लाने में किया गया कार्य, कार्य जितना किया गया है विद्युत आवेश को लाने में, विद्युत आवेश को, इकाई विद्युत आवेश को किसी एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक लाने में किया गया कार्य क्या कहलाएगा, विद्युत विभव कहलाता है। ठीक है, ये होगा विद्युत विभव, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल, जिसको हम डिनोट करते हैं वी से, इसे वी से सूचित करते हैं।
वी क्या होगा? W बट्टे आवेश क्यू, W बराबर वी बट्टे, वी बराबर W बट्टे क्यू। एक हम सूचित करेंगे वी से, पोटेंशियल वोल्टेज होता है जनरली, है ना। जनरली हम लोग वोल्टेज का नाम सुने हैं कि वोल्टेज जो होता है वो वी विद्युत विभव होता है। तो, तो इसका आंसर कर लेते हैं। इकाई विद्युत आवेश को अनंत से, हमने अनंत इस बिंदु को मान लिया जनरली, अनंत की कोई सीमा नहीं, अनंत से किसी निश्चित बिंदु तक लाने में किए गए कार्य को विद्युत विभव कहते हैं, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल कहते हैं, ठीक है। हम वी से डिनोट करेंगे, वी से सूचित करेंगे, वी बराबर डब्ल्यू बट्टे क्यू। यहाँ से निकाल सकते हैं, डब्ल्यू बराबर क्या होगा, वी क्यू, ठीक है। डब्ल्यू बराबर वी, वी बराबर डब्ल्यू बट्टे क्यू, डब्ल्यू बराबर क्या होगा, वी क्यू, ठीक है। अब चालक के अंदर में आवेश को एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक लाया गया, उसको लाने में किया गया कार्य। एसआई मात्रक की बात कर लेते हैं, एसआई मात्रक क्या होगा? तो एसआई मात्रक जो होगा वो पोटेंशियल का मतलब विद्युत विभव का, वो होता है वोल्ट। अब इसका एसआई मात्रक अपने ही नाम पे दिया गया वैज्ञानिक द्वारा, आलेसांड्रा वोल्टा द्वारा दिया गया है, ठीक है। तो ये भी क्वेश्चन है, इस तरह से आप लिख सकते हो। एसआई मात्रक वोल्ट होगा। इकाई आवेश को किसी एक बिंदु से या किसी अनंत से अनंत से किसी निश्चित बिंदु तक लाने में जो काम करना पड़ता है वो हमारा विद्युत विभव होगा, राइट। अब किसी भी तार के विद्युत, हम बात करेंगे कि विद्युत धारा और विभव, तो विभव का काम क्या होता है कि आवेश को एनर्जी देने का काम करेगा। आवेश में एनर्जी देगा तो आवेश प्रवाह होना शुरू होगा। आवेश प्रवाह समय दर को विद्युत धारा कहते हैं। विभव और विद्युत धारा में कोई कोई बहुत बड़ा डिफरेंस नहीं है, दोनों एक दूसरे के समानुपाती होता है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा। अब चालक के अंदर में विद्युत विभव देंगे, एनर्जी देंगे, तो क्या होगा, आवेश गतिमान हो जाएगा, आवेश को और एनर्जी मिलेगा, आवेश एक्साइटेड होगा, वो गति में आएगा। जैसे ही गति में आएगा तो उसको क्या कहते हैं, विद्युत धारा।
आवेश प्रवाह समय दर को विद्युत धारा कहते हैं। अब विद्युत विभव क्या होता है? एनर्जी देने का काम करेगा। एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक आवेश को किसी सिस्टम में लाया गया है। पोटेंशियल का काम है कि वायर के अंदर में, तार के अंदर में जो इसमें आवेश होगा उसे फोर्स लगाना, धक्का लगाना। अब फोर्स लगेगा तो ये गतिमान होगा। गतिमान होने का मतलब हुआ कि विद्युत धारा, ठीक है, हम लोग पढ़ेंगे ओम्स लॉ के बारे में कि दोनों एक दूसरे के समानुपाती होते हैं। ओम्स लॉ के अकॉर्डिंग we और आई एक दूसरे के समानुपाती होता है। प्रूफ भी होगा एक्सपेरिमेंट द्वारा। क्या चालक के अंदर में, सुचालक पदार्थ के अंदर में विद्युत विभव एक समान होता है या उसके मान में थोड़ा बदलाव होगा? ऑब्वियसली थोड़ा चेंज आता है। किसी भी तार में, सुचालक पदार्थ के अंदर में विद्युत विभव एक समान नहीं रह सकता, अलग-अलग मान हो सकता है। अब इन दोनों के बीच का, सपोज इस पॉइंट पे हमने ए यहाँ मान लिया बी, इन दोनों के बीच का विद्युत विभव निकालते हैं, यहाँ का पोटेंशियल निकालेंगे, इस बीच यहाँ इस पॉइंट का पोटेंशियल निकालते हैं, इस पॉइंट का पोटेंशियल निकालते हैं, विद्युत विभव निकालते हैं, यहाँ पे विभव निकालते हैं, मतलब वी बी, वी ए और यहाँ वी बी, दोनों का डिफरेंस जो आएगा, दोनों का जो अंतर आएगा उसको बोलते हैं वो पोटेंशियल डिफरेंस, जिसको हम कहते हैं विभवांतर। ये होगा आपका विभवांतर, जिसको मापते हैं वोल्ट मीटर यंत्र द्वारा। अब इस चालक तार के अंदर में बिंदु ए और बिंदु बी के बीच का हमने क्या निकाला, विभवांतर निकाला, ठीक है। दोनों के बीच के अंतर को, विभव के अंतर को बोलते हैं विभवांतर। अलग-अलग आ सकता, अगर समान होता, अगर विभवांतर समान होता, पोटेंशियल डिफरेंस समान होता, सपोज इस पॉइंट पे पाँच वोल्ट है, इस पॉइंट पे भी पाँच वोल्ट है, तो दोनों के बीच का विभवांतर कितना आएगा, ज़ीरो। लेकिन ऐसा तो नहीं है कि चालक तार में करंट फ्लो होता है तो वोल्ट, वोल्ट मीटर यंत्र द्वारा अगर हम चालक तार से मापते हैं, वोल्ट मीटर यंत्र द्वारा चालक तार में अगर हम विभव को मापते हैं तो क्या उसके बीच का विभवांतर ज़ीरो आएगा? नहीं, ज़ीरो से बड़ा ही आएगा। वन आ सकता है, two, one volt, two volt, one volt, two volt आने का मतलब है कि अगर ये सिक्स वोल्ट है, यहाँ पे फोर है, तो ऑब्वियसली दोनों के बीच का डिफरेंस क्या होगा, दो वोल्ट का होगा। विभवांतर होता है, विभवांतर मतलब पोटेंशियल डिफरेंस, पोटेंशियल डिफरेंस कहते हैं। विभव के बीच चालक तार में दो बिंदुओं के विभव के अंतर को विभवांतर कहते हैं।
दो बिंदुओं के विभव के अंतर को विभवांतर कहते हैं ना। अब दोनों को मापने का जो एक सिस्टम आया है, एक मापने का जो यंत्र आया है, वो है वोल्ट मीटर। इसे वोल्ट मीटर यंत्र द्वारा मापा जाता है। अब तार में भी आवेश को एनर्जी देने का काम किया तो आवेश प्रवाह हुआ, तो आवेश प्रवाह का मतलब होता है कि इस वायर के अंदर में, तार के अंदर में, चालक पदार्थ के अंदर में करंट फ्लो हो रहा है, मतलब विद्युत धारा फ्लो हो रहा है। तो अब उस विद्युत धारा को मापने के लिए हम लोग कौन सा यंत्र का प्रयोग करेंगे? उस विद्युत धारा को मापने के लिए जो यंत्र का प्रयोग होता है वो होता है एमीटर। एमीटर एक यंत्र जिससे हम धारा को मापते हैं, विद्युत धारा को मापते हैं। वोल्ट मीटर एक ऐसा यंत्र जिसके बीच में, जिसमें तार में दो बिंदुओं के बीच में विभवांतर को मापते हैं। वोल्ट मीटर ये हो गया एमीटर। दोनों के में क्या एक बेसिक डिफरेंस क्या होगा? वोल्ट मीटर जिसका सिंबल वी होता है, एमीटर जिसका सिंबल ए से डिनोट करते हैं। और दोनों एक प्रकार का यंत्र है। चालक पदार्थ में दो बिंदुओं के बीच का विभवांतर को मापने का काम करेगा। चालक पदार्थ में प्रवाहित कुल विद्युत धारा को मापने का काम करेगा एमीटर। दोनों में बेसिक डिफरेंस ये है। यह एक ऐसा यंत्र है जो चालक तार में दो बिंदुओं के बीच विभवांतर को मापता है। एमीटर की बात करते हैं, यह एक ऐसा यंत्र है जो चालक तार में प्रवाहित विद्युत धारा को मापता है। प्रवाहित बेहतर ये होगा कि यहाँ पे कुल कर देंगे, क्योंकि सारे के सारे धारा को मापने का काम करेगा। प्रवाहित कुल विद्युत धारा को मापता है। दो बिंदुओं के, ऑब्वियसली जब दो बिंदुओं के बीच का विभवांतर, विभवांतर क्या होता है, विभव के बीच का अंतर, ठीक है। मान लो ये चालक तार है, यहाँ बिंदु ए ले लिया, यहाँ बिंदु बी ले लिया, इस पॉइंट पे विभव क्या होगा वी ए, इस पॉइंट पे विभव क्या होगा वी बी। दोनों के बीच में विभवांतर का जो विभव का जो अंतर होगा उसे मापते हैं वोल्ट मीटर द्वारा, ठीक है। यहाँ चालक तार, बिंदु ए बिंदु बी, इसके बीच में विभवांतर, इसके बीच में धारा मापना है, सेम चालक तार है। अगर <clears throat> विद्युत धारा मापना है इस तार में कुल प्रवाही धारा, तो यहाँ लगा देते हैं, ऐसा यूँ लगा दिया जाता है। अब दोनों यंत्र में क्या फ़र्क है, वोल्ट मीटर को एक चालक तार में किस प्रकार लगाया गया, एमीटर को किस प्रकार लगाया गया, देख सकते हैं आप। वोल्ट मीटर को चालक तार में एक श्रेणी में नहीं बल्कि पैरेलल में लगाया गया है, मतलब समांतर में, और इसको लगाया गया है सीरीज में, श्रेणी में लगाया गया। श्रेणी में लगाने का मतलब ये हुआ कि चालक तार में कुल धारा को मापने का काम करें। इस चालक तार में जितना भी करंट पास होगा, जितना भी विद्युत धारा प्रवाह होगा, उन सारे को मापने का काम करेगा कौन, एमीटर। और वोल्ट मीटर क्या करता है कि चालक तार में दो बिंदु उनके बीच का विभवांतर मापता है। मतलब ये हुआ, हम ये दूसरा डिफरेंस, बेसिक डिफरेंस ये कह सकते हैं कि या, या यूँ कह सकते हैं हम इसे चालक तार के साथ समांतर क्रम में लगाते हैं। इसे चालक तार में श्रेणी क्रम में लगाते हैं, सीरीज में लगाया जाएगा इसे। तो अब हम लोग नेक्स्ट टॉपिक देखेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, वो है ओम का नियम। बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ओम का नियम लिखें तथा प्रयोग द्वारा इसे सत्यापित कीजिए, है ना। कह रहा है इसमें ओम का नियम लिखने के लिए और प्रयोग द्वारा ओम के नियम को सत्यापित करना है, उसको प्रूव करना है, एक्सपेरिमेंटल वेरिफिकेशन करना है प्रयोग द्वारा, ठीक है। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं कि इस चालक तार लेंगे, ये एक चालक तार, इस चालक तार को, वैसे सारे चालक तार है, इसको कनेक्ट कर दिया गया एक बैटरी से। एक होता है सेल, एक होता है सेल का समूह बैटरी, ठीक है, प्लस माइनस। बड़ा वाला जो होगा वो धन ध्रुव होगा, छोटे वाले जो होते हैं वो ऋण ध्रुव होता है। इसमें हम एक कनेक्ट कर देते हैं, जोड़ देते हैं एमीटर को, इसके साथ जोड़ दिया जाएगा वोल्ट मीटर को। अभी हम लोग डिस्कशन कर चुके हैं कि वोल्ट मीटर को हम समांतर क्रम में लगाते हैं, एमीटर को श्रेणी क्रम में लगाते हैं, ठीक है। यहाँ बिंदु, ये बिंदु हो गया, मान लो सपोज ये बिंदु ए है, यहाँ बिंदु बी है, और एक इसमें लगा देंगे एक, एक प्रतिरोधक, जिसको हम रियोस्टैट कहते हैं, परिवर्तनशील प्रतिरोधक कहते हैं। एक सहूलियत के लिए एक स्विच लगा दिया, बंद स्विच, स्विच ऑन ऑफ करेंगे एक्सपेरिमेंटल वेरिफिकेशन में। एक रियोस्टैट लगा दिया जिसको हम कहते हैं परिवर्तनशील प्रतिरोध, ठीक है। चालक तार इसके, इसके समांतर में वोल्ट मीटर लगाया गया, इस चालक तार के श्रेणी में लगाया गया एमीटर। एमीटर चूंकि परिपथ की कुल धारा को मापेगा। अब इन दो बिंदुओं के बीच चालक तार बिंदु ए तथा बिंदु बी, इनके बीच का विभवांतर को, विभवांतर को मापने का काम करेगा कि इस चालक तार में विभवांतर कितना है, इस चालक तार से कितना धारा फ्लो हुआ। तो एक्सपेरिमेंटल वेरिफिकेशन के लिए हमने पहले ले लिया एक बैटरी, एक स्विच, एमीटर, वोल्ट मीटर, चालक तार। वैसे चालक तार तो सारे हैं, वोल्ट मीटर, बैटरी, एक रियोस्टैट मतलब परिवर्तनशील प्रतिरोध ले लिया गया। तो एक प्रैक्टिकल किया जाएगा, एक्सपेरिमेंटल वेरिफिकेशन के लिए, सत्यापन करने के लिए एक प्रैक्टिकल किया जाएगा। प्रैक्टिकल ये होगा कि एक आंकड़ा तैयार करना है हमें, वी और आई के लिए आंकड़ा तैयार करना है। अलग अलग आर एच हो जाएगा यहाँ पे हमारा परिवर्तनशील प्रतिरोध मतलब रियोस्टैट, इसको रियोस्टेट कहते हैं, ठीक है। रियोस्टेट का काम ये होता है, परिवर्तनशील प्रतिरोध का काम ये होता है कि इस प्रतिरोध का मान हम चेंज कर सकते हैं, वैल्यू को बढ़ा सकते हैं, घटा सकते हैं, जितना चाहे। सौ ओम होगा, दो सौ ओम। प्रतिरोध का एसआई मात्रक जो होता है वो ओम होता है। ओम वैज्ञानिक के नाम पर दिया गया है, जॉर्ज साइमन ओम, ठीक है। तो प्रतिरोध का एसआई मात्रक हम लोग पढ़ेंगे, प्रतिरोध क्या होता है। प्रतिरोध का एसआई मात्रक ओम होगा। तो इस रियोस्टेट से जो पर, प्रतिरोध निकालेंगे वो हो सकता है सौ ओम होगा, दो सौ ohm, hundred ohm, two hundred ohm, three hundred ohm, ये डिपेंड करेगा। तो एक आंकड़ा हम ले लेते हैं रियोस्टेट का, परिवर्तनशील प्रतिरोध का हम मान। सबसे पहले हम ले लेते हैं एक पाँच सौ ओम। परिवर्तनशील प्रतिरोध में हमने पाँच सौ ओम, ओम ऐसे होगा, पाँच सौ ओम सेट किया, ठीक है। पाँच सौ ओम पे इससे जो विभवांतर मापा गया है, मतलब इन चालक के बीच में वोल्ट मीटर द्वारा विभवांतर माना गया है, वो है एक वोल्ट। हम्म, पाँच वोल्ट ले लेते हैं, पाँच वोल्ट मापा गया है। और चालक तार में प्रवाहित विद्युत धारा मापा गया है तो वो है एक एम्पियर, ठीक है। फिर चार सौ ओम पर सेट किया गया रियोस्टेट को। अब मापा गया है विभवांतर दस वोल्ट, धारा मापा गया है दो एम्पियर। अब मापा गया है तीन सौ ओम लिया गया, सेट किया गया परिवर्तनशील प्रतिरोध में, तो विभवांतर क्या आया वोल्ट मीटर द्वारा इन दो बिंदुओं के बीच का पंद्रह वोल्ट, और प्रवाहित विद्युत धारा कुल कितना लिया गया तीन एम्पियर। अब लेते हैं दो सौ ओम, मान आया बीस वोल्ट, कुल धारा मापा गया तो वो आया चार एम्पियर। लिया गया एक सौ ओम, आया पच्चीस वोल्ट और धारा आया है कितना पाँच एम्पियर, ठीक है। एक वी और आई का एक रेशियो देख सकते हैं, वी आई का अनुपात देखो आप, जैसे जैसे वी बढ़ रहा है, जिस रेशियो से, जिस अनुपात से वी बढ़ रहा है, अलग-अलग मान के लिए उसी रेशियो से, उसी अनुपात से आई का मान भी बढ़ रहा है। पाँच, दस, पंद्रह, बीस, पच्चीस वोल्ट, एक, दो, तीन, चार, पाँच वोल्ट। लेकिन ये जो एक्सपेरिमेंट किया गया है, ये एक्सपेरिमेंट हुआ है डार्क रूम के अंदर में, डार्क रूम बंद कमरे के अंदर में, क्योंकि थोड़ा भी वैल्यू चेंज हो सकता है। <clears throat> डार्क रूम के अंदर में ये प्रैक्टिकल किया गया है।
अगर रोशनी वाले प्रकाश में प्रकाश में अगर इस प्रैक्टिकल को किया जाए, अंधेरे में मतलब नहीं उजाले में किया जाए, तो हो सकता है कि उस लाइट के प्रभाव से इस चालक का तापमान इंक्रीज हो सकता है, तापमान टेम्परेचर इंक्रीज हो सकता है, बढ़ सकता है। इसीलिए इस प्रैक्टिकल को डार्क रूम में किया गया। चालक का तापमान नहीं बढ़नी चाहिए। तापमान बढ़ने के लिए नहीं बढ़ने के लिए क्या करेंगे कि उस प्रैक्टिकल को डार्क रूम में अंधेरा कर देंगे, क्योंकि चालक तार पे रोशनी का भी प्रभाव होता है, सूर्य प्रकाश का भी प्रभाव होता है या बल्ब का भी प्रभाव होता है। एक्सपेरिमेंट को डार्क रूम में, क्योंकि बाहर में करेंगे तो इसका ताप, वायुमंडलीय तापमान कभी बढ़ेगा घटेगा बढ़ेगा घटेगा, कुछ भी हो सकता है, ठीक है। इसलिए इस प्रैक्टिकल को किया गया कहाँ, डार्क रूम के अंदर में, ताकि डार्क रूम में इसलिए किया गया ताकि इसका तापमान न बढ़े। और तापमान बढ़ने से जो वैल्यू एक के समान रेशियो में आ रहा है वो नहीं आ पाएगा। सपोज हमने एक खुले कमरे में, खुले कमरे में सूरज के प्रकाश में हमने प्रैक्टिकल किया, तो वी और आई के मान को, परिवर्तनशील प्रतिरोध के मान को बार बार चेंज किया, बदलता गया, एक रेशियो में बदला, वी भी एक रेशियो में आया, लेकिन आई रेशियो में नहीं आएगा। क्यों? क्योंकि चालक पर उस ताप का प्रभाव पड़ेगा। चालक पे ताप पर प्रभाव पड़ने का मतलब है कि दोनों आंकड़ा एक जैसा नहीं आ सकता, एक समान अनुपात में नहीं बढ़ेगा। अभी हम देख सकते हैं एक समान अनुपात में तभी बढ़ रहा है, लेकिन एक कंडीशन होगा, शर्त होगा कि तापमान क्या होना चाहिए, अचल, मतलब कांस्टेंट होना चाहिए। तापमान चालक पर तापमान का कोई भी प्रभाव ना पड़े, एक कांस्टेंट होना चाहिए तापमान। तापमान कांस्टेंट होगा तभी हम वैल्यू को माप सकते हैं। अब दोनों के वी का और आई का रेशियो निकालो, दोनों का अनुपात निकालो। पाँच बट्टे एक तो क्या होगा पाँच, दस बट्टे दो तो क्या आएगा पाँच, पंद्रह बट्टे तीन ये भी आएगा पाँच, बीस बट्टे चार ये भी आएगा पाँच, पच्चीस बट्टे पाँच ये भी आएगा पाँच। अलग अलग परिवर्तनशील प्रतिरोध के लिए वी और आई का मान क्या आया, चेंज हो रहा है, बदल रहा है। क्यों बदल रहा है हम देख सकते हैं। अलग अलग परिवर्तनशील प्रतिरोध के लिए वी और आई का मान जो है वो बदल रहा है, मतलब वी बदल रहा है, आई बदल रहा है, लेकिन वी और आई का अनुपात एक समान आया। ये समान इसलिए आया है क्योंकि आसपास के वातावरण को, आसपास के तापमान को कांस्टेंट रखा गया है, अचल रखा गया है, इसीलिए। तो यहाँ से एक बात निकल के आई कि ओम का नियम तभी लागू होगा जब तापमान क्या होगा, अचल। यदि तापमान अचर है, ठीक है, यदि तापमान अचर है तो चालक के बीच का विभवांतर, उसमें प्रवाहित विद्युत धारा एक दूसरे के समानुपाती है, एक समान अनुपात में बढ़ रहा है। देख सकते हैं फाइव फाइव फाइव, ये क्या है, एक समान अनुपात में। तो लिख लेते हैं इसका आंसर, किसी अचर ताप पर, चालक के बीच का विभवांतर उसमें प्रवाहित विद्युत धारा के समान समानुपाती होता है। मतलब V समानुपाती है I के, तो V समानुपाती का निशान हटेगा तो V बराबर आएगा I into R. अब जहां R क्या है, एक नियतांक है, इसी को कहा गया है यहाँ पर प्रतिरोध। प्रतिरोध यहाँ से R की वैल्यू निकालते हैं। अगर हम यहाँ से R निकालेंगे तो R क्या आएगा, V बट्टे I। इससे ये समझ में आया, इस समीकरण से हमें ये समझ में आ रहा है कि किसी चालक का जो प्रतिरोध होगा वो धारा, विद्युत धारा के व्युत्क्रमानुपाती है, समानुपाती नहीं है, व्युत्क्रमानुपाती। व्युत्क्रमानुपाती का मतलब ये होता है कि किसी चालक का प्रतिरोध बढ़ने से धारा का मान कम हो जाएगा, प्रतिरोध घटने से धारा का मान बढ़ जाएगा। देख सकते हो आप, एक्सपेरिमेंटल वेरिफिकेशन में कुछ नहीं है, एक प्रयोग करने के लिए एक वोल्ट मीटर लिया गया, एक एमीटर लिया गया है, एक चालक तार लिया गया, परिवर्तनशील प्रतिरोध एक स्विच है एस, और बैटरी लिया गया वी। और सबको अपने अनुसार एक डायग्राम के अनुसार सजा दिया गया, सजा दिया जाता है। तो उसके बाद हम लोग वैल्यू को ऑब्जर्व करते हैं, अलग-अलग वैल्यू को मापते हैं, 500, 400, इस तरह से कोई भी वैल्यू आप सेट कर लोगे तो आप देख पाओगे कि V और I का जो अनुपात आ रहा है एक समान अनुपात है। तो ये आंकड़ा ये साबित करता है कि ओम के नियम में चालक के बीच का विभवांतर उसमें प्रवाहित विद्युत धारा के समानुपाती होगा, एक समान अनुपात में बढ़ रहा है, R बराबर भी आर, भी बट्टे आर। यहाँ आर क्या है, प्रतिरोध, किसी चालक का प्रतिरोध V बट्टे आई के बराबर होगा। चा आर और आई में क्या फर्क है, आर विद्युत क्रमानुपाती है विद्युत धारा के, चालक का प्रतिरोध बढ़ने से धारा कम हो जाएगा, अब धारा कम, प्रतिरोध कम होने से धारा का मान बढ़ जाएगा, दोनों एक दूसरे के विद्युत क्रमानुपाती होता है। तो हम लोग अगले टॉपिक में देखेंगे कि प्रतिरोध होता क्या है, ठीक है। तो रहा बात कि ओम का नियम हो गया, और ओम के नियम के लिए सत्यापन इस प्रकार हम लिख सकते हैं, ठीक है।